नमस्ते बच्चो मैं स्माइल सी विजलक्षमी एक बार फिर आपके सामने उपस्ति दूँ बच्चो आज है शनिवार यानि एक्टिविटी का दिन तो बच्चो आज हम सीखेंगे फोटो फ्रेम बनाना जिसमें हम फोटो लगाते हैं वो फोटो फ्रेम बनाना सिखाएंगे जैसे कि मैं ने एक फोटो लिए तो मुझे इस साइज का एक फोटो फ्रेम बनाना है तो मैं क्या करूँगी पहले में एक कागज लूँगी उस कागज को मैं इस फोटो की हिसाब से सेट करके और इसकी यहां ऊचाये की सजाएंगे तो मैंने आपको समझाने के लिए देख लो यहां सजाया है मैंने यहां क्लर से इसको डेकोरेट कर लिया है सजा लिया है जैसे आप चाहें तो इसको आफूल पत्ती बेल कुछ बिना के इसको सुन्दर बना सकते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे उसके बाद हम इसके एक कोने को पैंसिल में पकरेंगे और धीरे धीरे हम इसको पैंसिल के साथ साथ गुमाएंगे और जो यहां तक का इस जो हिस्सक जो हमें दिख रहा है यहां तक इसको गुमा कर लाएंगे और फिर उसके बाद में हम इसको यहां लाने के बाद में यहां फर फेविकोल से हम इसको चिपका देंगे यहां हम फेविआ को लगा के इसको हम चिपका देंगे थोड़े में यह सूख जाएगा तब यह हमारा चिपक जाएगा ऐसे ही हम बाकी के तीनों कोनों को भी गोलों से घुमाकर चिपका देंगे देखो बच्चों मैंने ये चारो कोने चिपका लिए हैं ये अब थोड़ा हलका सा रहे गया बाकि सब सूप गये हैं ये हो गया हमारा फोटो फ्रेम तयार अब हम क्या करेंगे हम इसको हम इसमें अपनी जो फोटो लगानी है या तो चिपका सकते हैं या फिर इसके अंदर य यह हमारी photo frame तरह यार होगी अच्छो देखो कितना सुन्दर लग रहा है आपको अपनी जो photo लगानी उसके size के इसाप से photo frame कुछ इतना सुन्दर बनाना चाहो उतना सुन्दर बना सकते हो मुझे उमीद है मैंने आपको जो समझाया है वो समझ में आया होगा और आप मझे करके भेजोगे तैंक यू